उत्र पर्देश में हातरस के बाद बलरामपूर जिले के गैंसडी इलाके में दली तियूपती से गैंग रेप की घटना सामने आई है बताया जा रहा है कि 22 साल की छात्रा को पहले किड्नैप किया गया फिर नशे के इंजेक्शन से बेहोश कर दो आरोपियों ने दुशकरम किया लड़की की हालत इतनी बिगड़ गई कि उसकी मोथ हो गई पुलिस ने साहिल और शाहिद नाम के आरोपियों को गिरफतार किया है इनके खिलाफ गैंगरिप और हत्या का केस दर्च किया गया है आपको बता दे कि यूपती कॉलेज की फीस जमा कराने के लिए मंगलवार सुभह 10 बजे घर से निकली थी शाम तक घर नहीं लोटी तो घरवालों ने फोन किया लेकिन फोन बंद था शाम करीब 7 बजी यूपती घंबीर हालत में रिक्षे से घर पहुची उसके हाथ पर कैनूला लगा था बेहोशी की हालत में थी बोल भी नहीं पा रही थी परीजन तुरंत डॉक्टर के पास ले गए फिर डॉक्टर के कहने पर लखनव ले जा रहे थे लेकिन रास्ते में ही यूपती की मोथ हो गई लड़की की मा ने बताया कि बेटे कॉलेज से लोट रही थी रास्ते में कार में आए तीन से चार लोगों ने उसे अगवा कर लिया उसे नशे के इंजेक्शन दे कर दुशकरम किया गया आरोपियों ने बेटे की कमर और पैर भी तोड़ दिये इसलिए ना तो वह खड़ी हो पा रही थी और ना ही बोल पा रही थी बस इतना ही कह पाई कि पेट में बहुत तेज जलन हो रही है हम मर जाएंगे पुलिस का कहना है कि वारदात गैसनी गाउ में एक किराना स्टोर के पीछे के कमरे में हुई पीडित की सैंडिल उसी कमरे के बाहर मिली है दुकान मालिक की घटना का मास्टर माइंड बताया जा रहा है आरोपियों ने दुशकरम और मारपिट के बाद पास के ही डोक्टर से पीडित का इलाज करवाने की कोशिश की थी डोक्टर ने बताया कि साहिल नाम के लड़के का शाम पांच बजे फोन आया था वह मुझे अपनी दुकान पर ले गया वहाँ पर उन्हों ने कहा कि एक फैमिली मेंबर को देख लीजे जब देखा तो कमरे में लड़की के अलावा कोई और नहीं था सूतर के मुताविक अंतिम संसकार में पूलिस ने हातरस के मामले की तरह ही जल्दवाजी दिखाई है बलरामपूर की पीडित का अंतिम संसकार भी भारी पुलिस बल की तैनाती में मंगलवार रात को ही करवा दिया गया यह बाद में सामने आ रहे हैं कि पुलिस ने मामना दबाने की कोशिश की थी आलाकि लोगों का कहना है कि पिडित परिवार की सहमती से ही अंतिम संसकार किया गया वहीं उत्र परदेश की पूर मुक्रे मन्तरी और समाजवाधी पार्टे के नेता अगिलेश यादव ने ट्वीट कर कहा है कि हात्रस के बाद अब बल्रामपूर में भी एक बेटी के साथ सामुहिक बलतकार और उत्पीडन का घ्रीनिक अपराध हुआ है भाजपा सरकार बल्रामपूर में हात्रस जैसी लापरवाई और लीपापोसी ना करे बल्कि अपराधियों पर तुरंत कारेवाही करे पर बल्रामपूर के ठाना गैसली में एक तहरीर प्राप्त हुई है जिसमें एक 22 बर्ष की रड़की है जिसके परीजनों ने ये बताया कि वो लड़की एक प्राइवेट फर में काम करती है और कल वो जब फर में काम करने गई उसके बाद काफी देर तक शाम को आपस नहीं तो परीजनों को चिंता हुई उन्होंने फोन से संपर्ख करने की कोशिश की लेकि लड़की से संपर्ख नहीं हो पाया लेकिन थोड़ी देर बाद वो लड़की एक रिक्षे पर आई तो उसकी लड़की के हाथ में जो ग्लुकोच चड़ाने वाला वीगो होता था वो इनके बारे में खाहा है कि इन लड़कों ने इसी डॉक्तर के पास ले जाकर के हमारी लड़की का इलाज कराया और लड़की के साथ हमाय बलातकार किया तो इस प्रक्रण में पुलिस ने तुरंत कारवाई करते हुए जो नामजद अभीवत हैं इनको गिलवतार कर लिया है झाल